कि अपनी अवसकता नुशार्चायां वाली जगह में वर्मी बैड तय्यार करें मिलिक दिपड़ का त्यार करें कि कंचवे बाहर नह निकल सकें वर्मी बेट को सूरज की रोशनी और बारिस से सुरपसित रखें केंचों को अंधेरी जगे और प्रयाप नमी पसंद है वर्मी बेट तयार करने के लिए 5-6 दिन पुराना गोबर और किचन वेस्ट काम में लें वर्म्स की फीडिंग में नमी के लिए थोड़ा पानी छिड़कें और उसमें केंचों छोड़ दें और ढख दें अत्यदिक गर्मी से बचाने के लिए सब्ता में एक बार फीडिंग को पल्टें और आवशकता अनुसार पानी छिड़कें प्रयाप्त नमी चेक करने के लिए गोबर को मुठी में लेकर दबाएं उसमें से अगर पानी निकलता है इसका मतलब ज्यादा नमी है और यदि वह बिखर जाता है तो नमी कम है और यदि वह नहीं बिखरता है इसका अर्थ है कि भी नमी बिलकुल प्रयाप्त है ये लाइव देखें वर्मी कमपोश तैयार है खाद बनाने वाले लाल केंच्वे अपने वजन का 50-70% खाद रोजाना तैयार करते हैं मतलब एक किलो केंच्वे रोजाना का 500-700 ग्राम खाद तैयार कर देते हैं 60-90 दिन के अंदर पूरा खाद बनकर तैयार हो जाता है प्राकर्तिक खाद तैयार करने का सबसे तेज तरीका वर्मी कल्चर है पारमपरिक तरीके से खाद बनाने में एक साल तका समय लग जाता है लाल केंच्वे व्यस्क होने के बाद पीले रंग के अंडे देते हैं जिससे उनकी संख्या बढ़ जाती है मद्यस्तर के तापमान में इनकी जिन संख्या बर्दी तियूर होती है गुड के पानी के छिड़काओ और गेहूं के छिलकों से इनकी संख्या और अधिक बढ़ती है जब केंच्वे गुच्छों में इकठे हो जाते हैं तो इसका अर्थ है कि वर्मी बैट के अंदर कोई कमी है या तो उसमें तापमान अधिक है या बहुत ज़्यादा गीला है या बहुत ज़्यादा सूखा है वर्मी कंपोस्ट तयार होने के बाद केंच्वों को खाद से कैसे अलग करें तयार वर्मी कंपोस्ट के पास 5-6 दिन पुराना गोबर का धेर लगा दें इससे केंच्वे अपने आप उस धेर में चले आएंगे तयार वर्मी कंपोस्ट को सूखने पर अलग निकाल लें तयार वर्मी कंपोस्ट को हटाने के बाद वहां नया गोबर डाल कर वर्मी बैडिंग तयार करें वर्मी कंपोस्ट के फाइदे निकाल वर्मी कंपोस्ट के फाइदे करस्तान सरकार द्वारा वर्मी कल्चर के लिए 50,000 तक की सबसीड़ी दी जाती है ओनलाइन अपलाई करने के लिए स्क्रीन पर दिये गए लिंक पर अपलाई कर सकते हैं सबसीड़ी की सुविदा औरगेनिक खेती करने वाले किसानों को ही दी जाती है सबसीड़ी के लिए स्क्रीन पर दिये गए डोकुमेंट्स किया उसकता पड़ती है और ये है हमारा ब्लैक गोल्ड पूरी तरह से तयार वर्मी कमपोस्ट वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें शेयर करें लाइक करें धन्यवाद